हेलो मेरे चटोरे, कैसे हैं आप सब? होप आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। तो आज Flora's Kitchen में हम बनाएंगे बहुत ही चटपटा, टेस्टी, tangy और spicy वाला नाश्ता, जो बहुत आसानी से बन जाता है। बहुत इजी वे बताऊंगी, उस हिसाब से बनाएंगे तो आपका नाश्ता बहुत ही बढ़िया, लाजवाब लगेगा। आज की रेसिपी शुरू करने से पहले आप सबका तहे दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ, क्योंकि आपने मुझे इतना प्यार और इतना सपोर्ट दिया। होप आगे भी ऐसे ही प्यार सपोर्ट देते रहेंगे। उसी उम्मीद के साथ आज का वीडियो शुरू करते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तो यहाँ पर मैंने एक किलो मकाई ली है। ऊपर से हम उसकी स्किन उतार देंगे ऐसे करके और इसको तोड़ के अलग कर देंगे। वैसे ही करके हम तीनों तीन मकाई अलग कर देंगे स्किन से, और उसके ऊपर जो रेशे लगते हैं वो रेशे भी हम निकाल देंगे, साफ़ कर देंगे। उसके बाद हम इसको वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद हम इसको कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं पूरे दाने नहीं कट कर रही हूँ, आधे आधे दाने ही कट कर रही हूँ और आधा जो बचेगा उसका हम कियाकस कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आधे आधे दाने मुंह में आते हैं तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसका और लुक भी अच्छा आता है। तो यहाँ पर दूसरी मकाई है, उसका भी हम ऐसे ही करके कटिंग कर लेंगे और बाकी का जो बचेगा उसका हम कियाकस कर लेंगे। तो चलिए कियाकस भी कर लेते हैं, वो भी आप देख लीजिए। कियाकस कर लेंगे तो जो भी कूदा है वो सारा हम यूज़ कर पाएंगे, क्योंकि Flora's Kitchen में मैं आपको दिखाऊंगी हर एक चीज़ यूज़ करना। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारा कियाकस कर लिया है, दाने भी हमारे रेडी हो गए हैं। अब इसके साथ क्या-क्या चीज़ लगेगी वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। यहाँ पर मैंने हरा नारियल लिया है, साथ में ही मैंने नींबू लिया है, आधा नींबू लगेगा इसके अंदर, हरा धनिया लगेगा और यहाँ अनार के मैंने दाने निकाल दिए हैं, हरी मिर्च के छोटे-छोटे मैंने टुकड़े कर लिए हैं और अदरक भी साथ में ले लिया है। सिंग दाना है उसको मैंने रोस्ट कर लिया था और यहाँ किशमिश है। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, साथ में ही हम ऐड कर देंगे इसके अंदर तेल। तेल गरम हो जाए तो इसमें थोड़ी राई डाल देंगे। राई चटक जाए तो इसके अंदर थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। स्वाद बढ़ाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसी के साथ हम डाल देंगे करी लीव्स। करी लीव्स डालने के बाद अदरक डालेंगे और हरी मिर्च है वो भी ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे हम दो मिनट के लिए, ताकि इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आए। तो यहाँ पर सारी चीज़ें रोस्ट हो चुकी है। अब हम ऐड करेंगे जो मकाई हमने रेडी करके रखी थी वो सारी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। स्टेप बाय स्टेप फॉलो करोगे तो आपकी मकाई का चिवड़ा बहुत ही लाजवाब लगेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं स्वाद अनुसार नमक और हल्दी डालूंगी कलर के लिए और इसको दो मिनट के लिए ढक के रखेंगे ताकि जो मकाई के दाने हैं वो थोड़े से पक जाए। थोड़ी देर के बाद हम चेक कर लेंगे एक बार।
तो फ्रेंड्स, इसी समय पर हम डाल देंगे थोड़ा सा दूध। यहाँ पर मैंने एक कप दूध लिया है, वो सब मैं ऐड कर दूँगी धीरे धीरे करके। और साथ में ही घर की मलाई है, वो भी मैं ऐड करूँगी, क्योंकि बहुत ही क्रीमी और यमी इसका टेक्सचर भी आता है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है। तो फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें मिक्स करने के बाद हम इसको फिर से पाँच से सात मिनट तक ढक के पकने देंगे। हमारा चिवड़ा रेडी होने आया है। अब इसमें हम डाल देंगे शुगर। यहाँ पर दो टेबलस्पून मैं शुगर ले रही हूँ और उसको बैलेंस करने के लिए मैं डाल रही हूँ नींबू का रस, क्योंकि इससे खट्टा मीठा टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। इसको एक बार अच्छे से चलाने के बाद इसके अंदर हम बाकी सारी चीज़ें हैं वो भी डाल देंगे। तो यहाँ एक एक करके सारी चीज़ें हम डाल देंगे। यहाँ पर मैं किशमिश डालूँगी, साथ में ही हम ऐड कर देंगे सिंगदाना, हरा धनिया भी इसी टाइम पर हम डाल देंगे। और साथ में ही हमने जो हरा वाला नारियल लिया है किसा हुआ, वो भी ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्रॉपरली। ये मिक्स होने के बाद हम दो से पाँच मिनट ढक्कन लगा के इसको पकने देंगे। पाँच मिनट हो गई है, अब हम चेक कर लेते हैं हमारा चिवड़ा। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमारा चिवड़ा बिल्कुल रेडी हो गया है सर्व करने के लिए। गर्मा गर्म बारिश में ये चिवड़ा बहुत ही अच्छा लगता है। फ्रेंड्स, हमको हर एक चीज़न की सब्ज़ी, फल सब कुछ खाना चाहिए, क्योंकि हमारी बॉडी इससे हेल्दी रहती है, क्योंकि हमको हर एक चीज़ टाइम पर मिल जाती है सीज़न के हिसाब से। बातों बातों में हमारा चिवड़ा भी रेडी हो गया है। तो अब इसको सर्विंग प्लेट में हम निकाल देंगे। फ्रेंड्स, आप जब भी कोई चीज़ बनाओ तो इसका प्रेजेंटेशन प्रॉपर होना चाहिए। कॉम्बिनेशन के हिसाब से आप प्रेजेंटेशन करेंगे तो आपकी जो डिश बनी है ना, वो लुक वाइज बहुत अच्छी लगेगी और आँखों को अच्छी लगेगी तो पेट को भी अपने आप ही भूख लग जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर गार्निशिंग के लिए मैं कॉम्बिनेशन में डाल रही हूँ हर एक चीज़ थोड़ी थोड़ी सी। ऊपर से मैं डालूँगी अनार के दाने, जिससे लुक भी बहुत ही अच्छा आएगा और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर हमारा इस सीज़न का मकाई का चिवड़ा बिल्कुल तैयार है। होप आपने मेरा वीडियो एंड तक देखा है। फ्रेंड्स, आप लोगों के साथ एक और चीज़ शेयर करना चाहती हूँ। मेरी रेसिपी बहुत लोग ने ट्राई की है और उनको अमेजिंगली रिजल्ट मिला है, तो उसके लिए मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। फ्रेंड्स, मैंने कुछ हफ्ते पहले ऑयल की रेसिपी डाली थी, बहुत सारे लोगों ने ट्राई किया है और उनके बाल झड़ना कम हो गए हैं, रूसी बिल्कुल ख़त्म हो गई है उनके बालों की। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप चेक कर सकते हैं या मेरे चैनल पे जाके भी देख सकते हैं। तो मैं फ्लोरा आपसे फिर मिलूंगी अगले मंगलवार को एक नई इजी और healthy recipe के साथ।